हे नमस्कार प्यारे दोस्तों, कैसे हो आप सभी? उम्मीद करती हूँ कि बहुत अच्छे होंगे और अच्छे से पढ़ाई कर रहे होंगे। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हो कि हमने ugc net के लिए इकाई दो को यहाँ पे स्टार्ट किया हुआ है और इकाई दो में अब तक हम आदिकाल में काफ़ी सारी चीज़ें यहाँ पे देख चुके हैं। आदिकाल से संबंधित दो वीडियोज़ और आएंगे, उसके बाद हम देखेंगे आदिकाल से संबंधित जितने भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन हैं जो अब तक शुरू से लेके और अब तक ugc net में आ चुके हैं, जो क्वेश्चन आदिकाल से रिलेटेड, और जितने भी और एक्स्ट्रा क्वेश्चन बनते हैं सभी क्वेश्चन को मिला के देखेंगे। करीब हज़ार दो हज़ार क्वेश्चन हम देखेंगे आदिकाल से संबंधित, जो आपकी बहुत ज़्यादा मदद करने वाले हैं। लेकिन उससे पहले अभी नाथ साहित्य आएगा और फिर जो देखिए ये जो चार नाथ है, सिद्ध है, रासो साहित्य है, रास साहित्य है, इनके अलावा आदिकाल में जो लौकिक रचनाएं हुई थी, जैसे कि विद्यापति जी ने लिखा है, इन सब की रचनाओं को भी मैं दिखाऊंगी। तो अभी दो वीडियोस और आएंगे आदिकाल के, उसके बाद हमारे आदिकाल के आएंगे क्वेश्चन जो कि बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, और उसको आप मुझे कमेंट करके बताना एक ही पार्ट में लेके आऊँ पूरे हज़ार दो हज़ार क्वेश्चन को, या फिर मैं पार्ट बाई पार्ट लेके आऊँ। ठीक है, आपके जितने जैसे कमेंट आएंगे, ज़्यादातर जो कमेंट आएंगे मैं उसके हिसाब से फिर उनकी वीडियो लेके आऊँगी। चलो तो हम स्टार्ट करते हैं तब तक ये वीडियो। इसमें हम देखेंगे सिद्ध साहित्य से संबंधित जितनी भी महत्वपूर्ण बातें हैं उनको। तो देखिए दोस्तों, सिद्ध साहित्य को बौद्ध साहित्य भी बोलते हैं, ये आपको सभी को पता है। बौद्ध धर्म के वज्रयान तत्व का प्रचार करने के लिए जो साहित्य देश भाषा जन भाषा में लिखा गया वही सिद्ध साहित्य कहलाता है। देखिए दोस्तों, बौद्ध धर्म का इन्होंने प्रचार करने के लिए जो साहित्य जन भाषा में लिखा था उसी को ये सिद्ध साहित्य या फिर बौद्ध साहित्य बोलते हैं। ठीक है, ये बात आपके समझ में आ गई है। बौद्ध धर्म विकृत होकर वज्रयान संप्रदाय के रूप में देश के पूर्वी भागों में फैल रहा था। इन बौद्ध तांत्रिकों में वामाचार की गहरी प्रवृत्ति पाई जाती थी। ये बिहार से लेकर आसाम तक फैले थे और सिद्ध कहलाते थे। देखिए दोस्तों, ये बौद्ध धर्म है, ये विकृत होकर वज्रयान संप्रदाय के रूप में देश के पूर्वी भागों में फैल रहा था और इन बौद्ध तांत्रिकों में वामाचार की गहरी प्रवृत्ति थी। ये बिहार से लेकर आसाम तक फैले हुए थे और ये ही सिद्ध कहलाते थे। राहुल सांकृत्यायन ने चौरासी सिद्धों के नामों का उल्लेख किया है, जिनमें सिद्ध सरहपा से ये साहित्य आरंभ होता है। देखिए दोस्तों, राहुल सांकृत्यायन जी ने कहा है कि टोटल जो सिद्ध है वो चौरासी है और इनमें जो सबसे ऊपर है वो है सरहप्पा जी, और इसको सरहपाद के नाम से भी जाने जाते हैं। मैं आपको यहाँ पे एक बात क्लियर कर देती हूँ कि जितने भी सिद्ध कवि हुए हैं इन्होंने अपने नाम के पीछे पा शब्द जोड़ा है, पा या फिर पाद। ठीक है, तो आप इस चीज़ को याद रखिएगा कि जितने भी आपसे पूछ ले कि निम्न में से कौन, निम्न में से कौन सा सिद्ध कवि नहीं है, ठीक है, और चार ऑप्शन दे दे, तो हमेशा इनके नाम के पीछे पा या पाद जुड़ा रहता है। तो आप इसके आधार पे ऐसा क्वेश्चन आता है उसको आराम से कर सकते हो। ठीक है दोस्तों, इन सिद्धों में सरहपा, सवरपा, लुईपा, डोम्बीपा, कन्हप्पा, कुक्कुरीपा इत्यादि हिंदी के प्रमुख सिद्ध कवि माने जाते हैं। देखिए दोस्तों, ये जो सरहपा है, सबरपा है, लुईपा है, डोम्बीपा है, कन्हप्पा है, कुक्कुरीपा है, ये हिंदी के प्रमुख सिद्ध कवि है। सिद्ध लोग अपने नाम के अंत में आदरार्थक पा शब्द का प्रयोग करते थे। देखिए दोस्तों, मैंने आपको बताया था कि ये अपने नाम के पीछे पा या पाद शब्द हमेशा जोड़ते थे, तो इससे आप नॉर्मल क्वेश्चन आता है कि कौन सा इसमें से सिद्ध नहीं है तो उसकी पहचान कर सकते हो। बिहार के नालंदा एवं तक्षशिला विद्यापीठ इनके मुख्य अड्डे माने जाते हैं। बाद में ये भोट देश चले गए। देखिए, आपको ये याद रखना है कि बिहार में नालंदा और तक्षशिला विद्यापीठ है, ये इनके मुख्य अड्डे रहे और बाद में ये भोट देश चले गए। इनकी रचनाओं का एक संग्रह महामहोपाध्याय हरप्रसाद शास्त्री ने बांग्ला भाषा में बौद्धगान ओ दोहा के नाम से निकाला था। ठीक है दोस्तों, मुनि उदय वज्र और मुनि दत्त सूरी ने सिद्धों की भाषा की व्यंजना करते हुए कहा है कि इनकी भाषा को संधा संध्या अथवा संध्या के नाम से पुकारा जाता है, जिसका अर्थ होता है कुछ स्पष्ट और कुछ अस्पष्ट। ठीक है दोस्तों, इन्होंने कहा है कि इनकी भाषा को संध्या या संध्या के नाम से पुकारा जाता है, जिसका अर्थ होता है कुछ स्पष्ट व कुछ अस्पष्ट। ठीक है दोस्तों, ये बहुत ही महत्वपूर्ण बात है। सिद्धों की भाषा में उलटबासी शैली का पूर्व रूप देखने को मिलता है। सिद्ध है, इनकी भाषा में उलटबासी शैली का पूर्व रूप है वो देखने को मिलता है। आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने सिद्ध साहित्य की प्रशंसा करते हुए लिखा है, जो जनता तत्कालीन नरेशों की स्वेच्छाचारिता, पराजय या पतन से त्रस्त होकर निराशावाद के गर्त में गिरी हुई थी, उनके लिए इन सिद्धों की वाणी ने संजीवनी बूटी का कार्य किया है। दोस्तों, हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने कहा है कि जो जनता राजा महाराजाओं से परेशान हो चुकी थी और उनकी परेशानी से बिल्कुल त्रस्त होकर, निराश होकर निराशावाद के गर्त में गिरी जा रही थी, उनके लिए इन सिद्धों की वाणी ने संजीवनी बूटी का कार्य किया है। साधना अवस्था में निकली सिद्धों की वाणी चर्या गीत और चर्या गीत कहलाती है। दोस्तों, साधना अवस्था में जो इन सिद्धों की वाणी निकली थी उसको चर्या गीत या चर्या गीत के नाम से पुकारा जाता है। सिद्ध साहित्य की कौन-कौन सी विशेषताएं हैं जो हमें पढ़नी है दोस्तों, चलो इनको पढ़ते हैं। इस साहित्य में तंत्र साधना पर अधिक बल दिया गया है। जो सिद्ध साहित्य है इसमें तंत्र साधना पर अधिक बल दिया गया है। साधना पद्धति में शिव व शक्ति के युगल रूप की उपासना की जाती है। इस चीज़ को आप याद रखिएगा कि जब ये साधना करते हैं और इनकी साधना की जो पद्धति होती है उसमें शिव व शक्ति के युगल रूप की उपासना करते हैं। ये शिव और शक्ति की जो युगल प्रतिमा होती है उसकी उपासना करते हैं ये सिद्ध कवि जो भी है। इनमें जाति प्रथा एवं वर्ण भेद व्यवस्था का विरोध किया गया है। देखिए दोस्तों, इनमें जाति प्रथा और वर्ण भेद व्यवस्था का विरोध किया गया है।
इस साहित्य में ब्राह्मण धर्म एवं वैदिक धर्म का खंडन किया गया है। इसमें धर्म, जो ब्राह्मण धर्म है और जो वैदिक धर्म है उसका खंडन किया गया है। सिद्धों में पंचमकार की दुष्प्रवृत्ति देखने को मिलती है। दोस्तों, जो सिद्ध है इनमें पंचमकार की जो दुष्प्रवृत्ति है वो देखने को मिलती है। कौन से है ये पंचमकार, इनको हम देख लेते हैं। मांस, मछली, मदिरा, मुद्रा और मैथुन। ठीक है दोस्तों, ये पांच मकार है, ये प्रवृत्ति सिद्धों में देखने को मिलती है। सिद्ध साहित्य को मुख्यतः तीन भागों में विभाजित किया जाता है। कौन कौन से तीन भाग है? नीति या आचार संबंधी साहित्य, उपदेशपरक साहित्य, साधना संबंधी या रहस्यवादी साहित्य। ठीक है दोस्तों, ये विशेषताएं होगी सिद्ध साहित्य की। सिद्ध साहित्य के प्रमुख कवि एवं उनकी रचनाएं देख लेते हैं, कौन कौन सी महत्वपूर्ण रचना है और कौन से कवि के द्वारा वो लिखी गई है। तो सबसे पहले हम देखते हैं दोहा कोश, और ये दोहा कोश लिखा है सरहपा ने सात सौ उनहत्तर ईस्वी में। ठीक है दोस्तों, आपको याद रखना है ये। इन्हें सरहपाद, सरोज वज्र, राहुल भद्र आदि नामों से पुकारा जाता है। ठीक है, मैंने कहा था ना आपसे कि सरहपा को सरहपाद के नाम से जाना जाता है, लेकिन आप यहाँ देखिए इनके चार नाम दिए गए हैं। पहला है सरप्पा, दूसरा है सरहपाद, तीसरा है सरोज वज्र और चौथा है राहुल भद्र। तो इनको इन नामों से भी पुकारा जाता है। ये जाति से ब्राह्मण थे। राहुल सांकृत्यायन ने इनका समय सात सौ उनहत्तर ईस्वी माना है। ठीक है दोस्तों, और इनके द्वारा रचित, इनके द्वारा जो रचित ग्रंथ है वो कुल बत्तीस है। बत्तीस ग्रंथ इनके द्वारा लिखे हुए प्राप्त होते हैं दोस्तों। और इनमें भी जो दोहा कोश है वो सर्वाधिक प्रसिद्ध रचना है इनकी। राहुल सांकृत्यायन के अनुसार एवं हिंदी के जितने भी विद्वान हैं उन सभी के अनुसार सर्वमान्य रूप से इन्हीं को प्रथम कवि स्वीकार किया गया है दोस्तों, राहुल सांकृत्यायन जी के द्वारा। और विद्वानों के द्वारा सर्वमान्य रूप से हिंदी के प्रथम कवि इन्हीं को माना गया है। ये सहजयान सिद्ध मार्ग शाखा के प्रवर्तक भी माने जाते हैं। ये सरप्पा है, ये सहजयान शाखा के प्रवर्तक माने जाते हैं। डॉक्टर विनयतोष भट्टाचार्य ने इनका काल विक्रम संवत 690 स्वीकार किया है। इनका काव्य खंड काव्य श्रेणी में शामिल किया गया है। चौपाई और दोहा पद्धति का प्रयोग सर्वप्रथम इन्हीं की रचनाओं में पढ़ने को मिलता है। चौपाई और दोहा पद्धति है, उसका प्रयोग सबसे पहले इन्हीं की रचनाओं में पढ़ने को मिलता है। दोहा कोश रचना का संपादन राहुल सांकृत्यायन के द्वारा किया गया। देखिए दोस्तों, जो दोहा कोश रचना है इसका जो संपादन कार्य किया गया वो राहुल सांकृत्यायन जी के द्वारा किया गया। इस बात को याद रखिएगा आप। अब हम देख लेते हैं चर्यापद, महामुद्रा वज्र गीति, वज्र योगिनी साधना, ये तीनों रचनाएं लिखी है सबरपा ने। आप याद रखिएगा इस चीज़ को, ये तीनों ही रचनाएं हैं ये सबरपा जी ने लिखी है 780 ईस्वी में। ठीक है, यह क्षत्रिय वंशी एवं सरहपा के शिष्य माने जाते हैं। देखिए दोस्तों, ये सबरपा है, ये क्षत्रिय वंशी है और ये सरहप्पा के शिष्य है, ठीक है। ये माया मोह का विरोध करके सहज जीवन पर बल देते बल देते हैं और उसी को महासुख की प्राप्ति का मार्ग मानते हैं। देखिए दोस्तों, ये सबरपा है, ये माया मोह का तो विरोध करते हैं और सहज जीवन पर बल देते हैं और इसी को ये महासुख की प्राप्ति का मार्ग मानते हैं। लुईपाद गीतिका, इसके रचनाकार है लुईपा, 733 ईस्वी के लगभग लिखी गई थी ये। ये सबरपा के शिष्य है। देखिए दोस्तों, ये सबरपा के शिष्य है और सबरपा थे वो किसके शिष्य थे? तो वो थे सरहप्पा के शिष्य, आपको पता ही है, ठीक है। और ये है सबरपा के शिष्य, ठीक है दोस्तों। इनका जन्म राजा धर्मपाल के समय में हुआ और ये कायस्थ परिवार से संबंधित थे। डॉक्टर नगेंद्र के अनुसार चौरासी सिद्धों में इनका सबसे ऊंचा स्थान माना जाता है। देखिए दोस्तों, जितने भी चौरासी सिद्ध थे ना, उनमें सबसे ऊंचा स्थान इनका माना जाता है, ठीक है, आप याद रखिएगा इसको। इनकी साधना का प्रभाव देखकर उड़ीसा के तत्कालीन राजा तथा मंत्री इनके शिष्य बन गए। इनकी साधना का प्रभाव देखा राजाओं ने और महाराजाओं ने और उनके मंत्रियों ने, तो वो भी इनके शिष्य बन गए थे दोस्तों। कितनी बड़ी बात है ये। डोम्भी गीतिका, योगचर्या, अक्षर द्वापदेश, ये जो तीन रचनाएं हैं, इन तीनों रचनाओं को लिखा है डोम्भिपा ने और 840 ईस्वी के लगभग लिखा है दोस्तों। इनका जन्म मगध के क्षत्रिय वंश में हुआ। इनके द्वारा रचित ग्रंथों की संख्या कुल 21 मानी जाती है, आप याद रखिएगा, ये महत्वपूर्ण तथ्य है। चर्याचर्य विनिश्चय, कन्ह पाद गीतिका, देखिए ये दोनों जो ग्रंथ है, चर्याचर्य विनिश्चय और कन्ह पाद गीतिका, इनको लिखा है कन्हप्पा ने 820 ईस्वी के लगभग। और इनका जन्म हुआ कर्नाटक के ब्राह्मण परिवार में दोस्तों। इनका कर्म क्षेत्र बिहार का सोमपुरी स्थान माना गया है। इनका जो कर्म क्षेत्र है वो बिहार का सोमपुरी स्थान माना गया है। इन्होंने सिद्ध जालंधर पा को अपना गुरु माना। देखिए इनने अपना गुरु किसको माना है? जालंधर पा को माना है। इनके द्वारा रचित कुल ग्रंथों की संख्या चौहत्तर मानी जाती है, जिनमें अधिकांश दार्शनिक विषयों पर है। देखिए दोस्तों, इन्होंने चौहत्तर ग्रंथ लिखे हैं जो अधिकांशतः दार्शनिक विषयों पर है, ठीक है। योग भावनोपदेश तथा चर्यापद सहित कुल सोलह ग्रंथ मान्य। देखिए दोस्तों, कुकुरिपा है, इनके सोलह ग्रंथ मान्य हैं योग भावनोपदेश तथा चर्यापद सहित, ठीक है। तो ये काफी महत्वपूर्ण है, हम इसको देख लेते हैं। कुकुरिपा, इनका जन्म कपिल वस्तु के एक ब्राह्मण परिवार में हुआ। चरपटिया इनके गुरु थे। देखिए दोस्तों, चरपटिया है, ये इनके गुरु थे और ये जरूरी तथ्य है। देखिए ये जो ऊपर हमने जो कवि पढ़े हैं सिद्ध साहित्य के, ये बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। और अब कुछ और है जिनका हम नाम और उनकी रचना का नाम देख लेते हैं, क्योंकि उनसे जुड़े और तथ्य आते नहीं हैं। तो सिद्ध साहित्य के अन्य महत्वपूर्ण रचनाएं और उनके रचनाकारों के नाम देख लेते हैं। तो इसमें प्रथम है भूसुकिपा, इन्होंने लिखा है बौद्धि चर्यावतार, ठीक है दोस्तों। आर्यदेवपा, इन्होंने लिखा है कावेरी गीतिका। कणप्पा, इन्होंने लिखा है चर्या गीतिका। कंबलपा, इन्होंने लिखा है असंबंध सर्ग दृष्टि। गुंडरीपा, इन्होंने लिखा है चर्या गीति। जय नंदीपा, इन्होंने तर्क तर्क मुंदगर कारिका लिखा है दोस्तों। जालंधर पा, इन्होंने तीन ग्रंथ लिखे हैं और तीनों के नाम मैंने यहाँ पे दिए हुए हैं। वियुक्ति मंजरी गीति इनका प्रथम ग्रंथ है, हुंकार चित्त द्वितीय है और तीसरा है भावना क्रम, ठीक है। दारिका, दारिकपा इन्होंने लिखा है महागुहा तत्वोपदेश और लास्ट में है धामपा, इन्होंने लिखा है सुगत दृष्टि गीति का चर्या, ठीक है। तो ये इतने महत्वपूर्ण नहीं है जो मैंने आखिर में लिखे हुए हैं, इससे ऊपर जितने भी है देखिए दोस्तों कुकुरीपा तक है, ये बहुत महत्वपूर्ण है, इसीलिए मैंने इनसे जुड़े हुए एक दो जो तथ्य थे वो भी साथ में लिखे हुए। तो आप इनको अच्छे से याद करिए, अच्छे से देखिए। मैं जब आपके लिए क्वेश्चन वाली वीडियो लेके आऊँगी जिसमें मैं 2000 के आसपास क्वेश्चन लेके आऊँगी आदिकाल से संबंधित, तो और उसमें नॉर्मल क्वेश्चन नहीं होंगे, उसमें नेट जेआरएफ के लेवल के क्वेश्चन होंगे जो सभी के लिए बहुत महत्वपूर्ण होंगे। नेट जेआरएफ के तो होंगे ही, लेकिन सभी के लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होंगे। तो आप तब तक के लिए पढ़ते रहिए। और अगर अब तो आपके पास समय है, क्योंकि आपकी जो एग्ज़ाम है वो कर दी गई है पोस्टपोन्ड और आगे की डेट आपको बता दी जाएगी जल्दी कि कब आपकी एग्ज़ाम होगी। तो इसीलिए आप है ना अच्छे से पढ़ाई कीजिए, नोट्स बना के पढ़ाई कीजिए, आपको समय मिल गया है। और देखिए अपना ख्याल रखिए, अच्छे से रहिए, बीमारी से दूर रहिए और अपने आप को एक कमरे में बंद करके और अच्छे से पढ़ाई कीजिए, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है अपने निजी अनुभव से कि अगर कोई सच में पढ़ाई करना चाहता है ना, तो अभी जो समय चल रहा है ना, इससे अच्छा और कोई समय हो नहीं सकता पढ़ाई करने का, क्योंकि इसमें एक तरह से आपकी मजबूरी हो गई है घर में अंदर बैठना, ठीक है, और अकेले में बैठना, ज़्यादा लोगों के साथ ना बैठना, आपकी मजबूरी हो गई है एकांत में बैठना, और उस मजबूरी में आपको वो समय तो निकालना है। तो आप पढ़ाई करके अच्छे अच्छे, देखिए पढ़ाई ऐसा नहीं है चौबीसों घंटे आप पढ़ाई करोगे, लेकिन उसके बीच में जो भी आपको पसंद है, जैसे कि गाना सुनना पसंद है तो एक दो गाने सुन लिए बीच में, या फिर आपको कुछ और पसंद है, कोई ऐसे ही हंसी मजाक के वीडियोस देखना, तो आप वो देख लीजिए, उसको देख के माइंड फ्रेश हो जाएगा, फिर पढ़ाई कीजिए। तो अभी आपके पास काफ़ी समय है, आप वीडियोस देखिए, नोट्स बनाइए, अच्छी अच्छी किताबें पढ़िए, और ये जो समय आपको मिला है ना, इसका बहुत ज़्यादा मतलब उपयोग कीजिए और अच्छे से इसको काम में लीजिए। दोस्तों यूं ही मत गवाइए, ये बहुत बेशकीमती समय है जो आपको मिला है। और ugc net jrf का तो आपको पता ही है कि कभी भी एग्ज़ाम मतलब ऐसे अब ये केस ही ऐसा आ गया इसलिए पोस्टपोन करना पड़ा है, वरना इसका होता नहीं है। आपको पहले से ही पता था कि हमारा एग्ज़ाम इस डेट को होना है, लेकिन अब ये हो गया है पोस्टपोन, तो आपको ज़्यादा समय मिल गया, इसलिए आप और ज़्यादा अच्छे से पढ़ाई कीजिए। आप ऊपरी ऊपरी तथ्यों को मत देखिए, गहराई से पढ़िए, अच्छे से उसमें अंदर घुस के पढ़िए। जैसे कि मान लो आपने पढ़ा है भारतेंदु हरिश्चंद्र जी को, तो भारतेंदु हरिश्चंद्र जी को ऐसे पढ़िए कि जब मान लीजिए सुबह आपने पढ़ना स्टार्ट किया, शाम को ख़त्म किया, और शाम तक आपने सिर्फ भारतेंदु जी हरिश्चंद्र को ही पढ़ा है, उसके अलावा कुछ भी नहीं पढ़ा है। तो आप चलो आपने पढ़ लिया, फिर आपसे किसी ने पूछा कि आपने क्या किया है आज, फिर आप कहोगे मैंने आज भारतेंदु हरिश्चंद्र पढ़ा है, और आपको जहाँ से भी क्वेश्चन पूछना है ना उनसे पूछ लीजिए। बस ये कॉन्फिडेंस जब आप में आ जाए ना, समझ लेना आप अपनी ज़िंदगी में सक्सेस हो गए हो। तो ऐसे पढ़ाई कीजिए, आपको समय मिला है, बहुत ज़्यादा समय मिला है, इसलिए परेशान होने की बिल्कुल भी आवश्यकता नहीं है, और जितना हो सकेगा मैं उतनी आपकी मदद करूँगी। चलो तो दोस्तों, आप अच्छे से पढ़ाई करते रहिए। Okay, bye bye.